पैराबोला बेसिकली हमने जो ज्योमेट्री थी उसमें इसकी ज्योमेट्री देख रखे हैं, तो जो पैराबोला अपने को दिखता कैसा है उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। देखिएगा कि पैराबोला अपने पास इस प्रकार से थोड़ा मून की आकृति के जैसा होता है, है ना, शेप जैसी मून की होती है वैसे। और यहाँ पे इसकी जो बेसिक डेफिनेशन होगी उसको हम यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे। तो देखिएगा कि यहाँ से हमें एक, एक हमें फिक्स्ड लाइन की ज़रूरत पड़ेगी, तो ये फिक्स्ड लाइन यहाँ से लेंगे हम ये। अब यहाँ पे अपने को एक क्या होता है, फिक्स पॉइंट की भी ज़रूरत होती है, तो यहाँ से एक फिक्स पॉइंट लेते हैं। अब देखिएगा कि इस पैराबोला के ऊपर हम जितने चाहें पॉइंट ले सकते हैं अपनी इच्छा से। ये पॉइंट हमने यहाँ पे कंसीडर किए हैं। तो यहाँ पे ये वाली डिस्टेंस देखिएगा, यहाँ से ये डिस्टेंस और फिर ये वाली डिस्टेंस यहाँ से, ये हमेशा क्या होगी, दोनों इक्वल होंगी इसकी डेफिनेशन के अंदर। और यहाँ से देखिएगा कि ये वाला, यहाँ से डिस्टेंस देख लीजिए आप, ये वाली डिस्टेंस देख लीजिए, और इस प्रकार से जितने पॉइंट हैं हम उतने पे आप डिस्क-, डिस्कशन कर सकते हो अपना। और यहाँ पे ये यानी कि ये जितने भी हम यहाँ से देखिए इस पॉइंट से और इस लाइन के बीच में जितने भी हम लाइनें जो खींचेंगे और उनकी जो डिस्टेंस होगी वो हमेशा क्या होगी, कांस्टेंट, यानी दोनों की लाइनें क्या होंगी, इक्वल, यानी दोनों लाइनों की जो डिस्टेंस होगी वो क्या होगी, इक्वल होगी। तो देखिएगा अब अपनों ने जो किया है वो हम लिखते हैं। देखिए हमने क्या किया कि जो पैराबोला होता है क्या होता है, a parabola is set of points in plane that are क्या होंगी, that are equidistance होंगी। कहाँ से, that are equidistance, equidistance from, equidistance from point, from fix point and fix line in plane.
ये देखिएगा, तो ये अपने पास देखो कि इसकी जो जनरल डेफिनेशन है वो ये है। तो यहाँ से भी देखिएगा कि ये वाली डिस्टेंस और ये वाली दोनों डिस्टेंस यानी कि फिक्स्ड लाइन से और फिक्स पॉइंट से जो डिस्टेंस आएगी इस पैराबोला के ऊपर जितने भी पॉइंट होंगे वो इक्वी डिस्टेंस होंगे एक दूसरे से। तो देखिएगा कि ये अपने पास डिस्ट, अब यहाँ से देखिएगा कि ये जो फिक्स्ड लाइन है उसको हम क्या बोलते हैं, उसका हमें डायट्रिक्स बोलते हैं। तो क्या बोलेंगे, द जो अपने पास फिक्स्ड लाइन है, fixed line, fixed line is called a directrix of parabola. इसको हम डायट्रिक्स ऑफ पैराबोला बोलेंगे। और ये फिक्स पॉइंट है, fix point is called a focus. ये अपने पास क्या है, फोकस आया है, ठीक है। अब लास्ट में क्या आएगा अपने पास, ये जो एक पॉइंट यानी एक लाइन होगी वो इसके क्या होगी, फोकस से तो पास होगी, और इस फोकस से और ये जो अपनी डायट्रिक्स है उसकी क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी। तो उसको हम क्या बोलेंगे, अपनी एक्सिस बोलेंगे। तो यहाँ से देखिएगा ये अपने पास क्या होगा, एक्सिस होगा। ये इसको हम क्या बोलेंगे, एक्सिस बोलेंगे, जो कि क्या होगी, परपेंडिकुलर टू डायट्रिक्स होगी और कहाँ से गुजरेगी, फोकस से गुजरेगी। तो देखिएगा ये है अपने पास, इसको बोलते हैं हम डायट्रिक्स, और ये अपने पास देखिएगा कि फोकस, यहाँ से ये अपने पास फोकस आया। तो देखिएगा अब लिखते हैं हम इसकी डेफिनेशन को। तो क्या होगी, द लाइन सेगमेंट सॉरी, यहाँ पे देखिएगा कि the line segment is passing through, कहाँ से पास हो रही है, एक लाइन सेगमेंट है जो कि पास हो रही है किससे, फोकस से, एंड कहाँ पे परपेंडिकुलर किसके है, perpendicular to directrix trix is called, उसको हम क्या बोलेंगे, एक्सिस बोलेंगे। तो यहाँ पे ये अपने पास देखिएगा कि बेसिक सी डेफिनेशन है जो अपने यहाँ पे काम में आने वाली है। अब चलते हैं हमारे पास जो पैराबोला का जो इक्वेशन होता है उसके कैसे हम उसको फाइंड आउट करते हैं वो देखते हैं। देखिएगा कि अपने पास क्या है, यहाँ से देखिए एक जनरल पॉइंट ये भी अपने पास देखिएगा कि हमने इनको P1, ये P2 है और ये P3 है, और इनको क्या दे सकते हो B1, B2, B3, ये यानी कि ये तीन पॉइंट इनसे जाने वाली जो भी अपने पास डिस्टेंस होगी। देखिएगा कि जो हमने यहाँ पे देखिए कि P F equal to P one B one, जितने भी यहाँ पे डिस्टेंस आएंगी देख लीजिए पी टू एफ और पी टू बी, ये सब सारी क्या होंगी, इक्वल होने वाली है। तो हमने क्या किया, एक जनरल पॉइंट लिया इसके ऊपर P और इसके ऊपर लिया B यहाँ से। अब जो P पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट्स हमने लिए एक्स वाई, और यहाँ पे देखिएगा कि फोकस है, तो फोकस को हमने लेट किया कि जो अपने पास यहाँ पे प्लेन के बारे में हम डिस्कशन कर रहे थे अपनी डेफिनेशन में, तो अब देखिएगा कि ये प्लेन भी बन ही जाएगा। और यहाँ पे देखिएगा वन डेफिनेशन और थी, देखिएगा जहाँ पे ये जो लाइन है ये पैराबोला को कट कर रही है उसको हम बोलेंगे क्या, वर्टेक्स। तो एक पॉइंट और है, the axis cuts the parabola, जहाँ पे पैराबोला को कट करती है, the axis cut the parabola which point is called, उस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे अपना वर्टेक्स, उसको हम क्या बोलेंगे, कॉल्ड वर्टेक्स ऑफ पैराबोला। तो ये अपने पास क्या है, पैराबोला है इसका। तो यहाँ तक अपने बेसिक सी डेफिनेशन थी वो यहाँ पे लिख दी हमने। तो ये अपने पास देखिएगा कि इसका क्या होगा वर्टेक्स, तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, जीरो कॉमा जीरो होंगे इसके कोऑर्डिनेट्स। और यहाँ से ये अपनों ने लेट करते हैं कि ये यहाँ से लेके यहाँ वाली जो ये डिस्टेंस है ना, ये जो डिस्टेंस है ये इसको मानते हैं, इस वाली डिस्टेंस को हम कहते हैं ए ये। तो इस फोकस के जो एफ पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट्स कितने होंगे, ए कॉमा जीरो होंगे। अब हम क्या कर रहे हैं, इसका जो अपने पास जो जो इसकी इक्वेशन होगी उसकी तरफ चल रहे हैं जनरल डेफिनेशन से। और यहाँ पे देखेंगे तो ये वाली जो डिस्टेंस है ये भी सिमिलर यहाँ पे ए ही होने वाली है। तो ये यहाँ से देखेंगे तो ये ए है, ये तो ए होने पे जितना देखिएगा कि ये लाइन इतनी जितनी इस डिस्टेंस से है उतनी ये इस डिस्टेंस से होगी। तो यहाँ पे ये जो डायट्रिक्स का जो इक्वेशन आएगा अपने पास वो क्या आएगा, वो आएगा x इक्वल टू माइनस का ए। तो यहाँ से ये डायट्रिक्स का इक्वेशन भी आ गया अपने पास कितना, x इक्वल टू माइनस का ए। तो यहाँ पे जो भी पॉइंट आएगा इस लाइन के ऊपर वो कितना आएगा, वो आएगा अपने पास, देखिएगा कि जो बी पॉइंट है अपने पास क्या है, वो है अपने पास माइनस का ए और वाई, यानी कि ये पॉइंट होगा अपना बी पॉइंट। यानी कि जनरली हमने ये ले लिए हैं। तो यहाँ पे देखो बी ये सब वाई तो अपना जन, ए तो यहाँ पे कांस्टेंट रहने वाला, वाई अपना क्या हो जाएगा, चेंज होता जाएगा, वेरी करता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक अपने को देखिए, अब हम क्या करेंगे, बेसिक डेफिनेशन का यूज़ करेंगे। वो क्या करेंगे कि बी बी पी से लेके पी एफ तक है ना, ये जो डिस्टेंस है वो इक्वल होगी। तो यहीं से अपनी क्या होगी, पैराबोला की डिस्टेंस आएगी। देखिएगा पैराबोला का इक्वेशन आएगा। तो यहाँ पे by by definition of by definition of parabola, तो क्या करेंगे कि डिस्टेंस बिटवीन किसके बीच में देख रहे हैं कि इधर वाला जो पॉइंट है B to F B to P और वो इक्वल किसके हैं, डिस्टेंस बिटवीन बिटवीन पॉइंट कौन सा आ गया अपने पास, यहाँ पे आ जाएगा P और टू कितना F, P टू F, यानी पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस हमें देखना है। तो यहाँ पे देखिएगा कि B पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हमने क्या लिखे, ए कोमा वाई लिखे थे, और यहाँ पे जो P पॉइंट है उसके कोऑर्डिनेट्स कितने हैं, एक्स कोमा वाई। और यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे डिस्टेंस निकालने के लिए अपने को बी पी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स कितने होंगे, एक्स वाई, और एंड यहाँ पे एफ पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स कितने होंगे, ए कोमा जीरो। अब हम क्या करेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला यूज़ करेंगे और अपनी जहाँ तक अपने को पैराबोला का इक्वेशन जो लिखना था उसको लिखने की कोशिश करेंगे। कोशिश क्या, कंफर्म ही आएगा, उसी से आएगा, क्योंकि यहाँ पे तो हम क्या कर रहे हैं, बेसिक डेफिनेशन का यूज ही कर रहे हैं। तो यहाँ से देखिएगा कि डिस्टेंस फॉर्मूला, तो यहाँ से देखिएगा कि क्या करेंगे हम कि अंडर रूट में क्या करेंगे, एक्स प्लस यहाँ पे ए आ जाएगा प्लस में स्क्वायर और वाई माइनस का वाई का whole square equal to distance लगानी है अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन हम चल रहे हैं। और यहाँ पे क्या आएगा, ए माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस का जीरो माइनस वाई का होल स्क्वायर। क्लियर है यहाँ पे बातें आपको। तो आगे चलिए कि अब ये बोल रहे हैं कि हमारी लाइफ को थोड़ा आसान कर दो भाई, स्क्वायर है तो हटा दो, तो बोथ ऑफ साइड क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर कर देंगे, इनकी लाइफ क्या हो जाएगी, थोड़ी ईजी हो जाएगी। ये जीरो आया और ये क्या आएगा, ए माइनस एक्स का होल स्क्वायर आया, और यहाँ पे क्या आएगा, प्लस का वाई स्क्वायर। और हम अभी तो ये तो अपने को यहाँ तक किया ही क्या आपने, उन्होंने टेन तक बस यही तो किया है बस कि एक्स प्लस ए का होल स्क्वायर। तो देखिएगा कि यहाँ पे क्या करेंगे हम, इसका होल स्क्वायर खोलेंगे तो एक्स प्लस ए का होल स्क्वायर प्लस का two a x equal to क्या आएगा, वाई इक्वल टू प्लस का ए स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर, और यहाँ से देखिएगा कि क्या आएगा, माइनस का टू ए एक्स। यहाँ तक की बात क्लियर है आपको? तो क्लियर है तो आगे देखिएगा कि क्या आएगा अपने पास यहाँ से। तो यहाँ पे देखिएगा कि ये तो कितना हो गया, ये बोल रहे हैं कि भाई हमको तो थोड़े यहाँ से आज़ादी दे दो, क्योंकि ये, ये देखो चीख चीख के बोल रहे हैं कि हमको यहाँ से उड़ा दो, तो हम भी कम थोड़ी ना इनको उड़ाई देंगे भाई, लो जाओ तुम, इनकी लाइफ को थोड़ा आज़ाद कर देते हैं। तो फोर ए एक्स, और जो हमें चाहिए वो अपने पास आया है, समझ में आ गई। तो यहाँ से देखिएगा ये अपने पास देखो सुंदर सी इक्वेशन पैराबोला निकल के आई है। आगे बात समझ में, यहाँ पे पैराबोला। अब आप देखिएगा कि पैराबोला का देखो पॉसिबल केस क्या क्या हो सकते हैं। पॉसिबल केस है ना वो, यहाँ पे देखिएगा कि ये वाई है वो यहाँ पे भी आ सकता है, आ गया है। अब ये देखिएगा कि पैराबोला यहाँ से हम कितनी तरीके से कितनी पॉसिबिलिटी अपने पास हो सकती है कि देखिएगा कि ये यहाँ पे पूरा पॉजिटिव था तो यहाँ पे नेगेटिव भी आ सकता है। सेम ये जो एक्स है वो यहाँ पे भी जा सकता है कि एक्स स्क्वायर की भी टर्म आ सकती थी, और यहाँ पे क्या हो सकता था जब एक्स स्क्वायर आया उस टाइम पे यहाँ पे क्या आ सकता था, नेगेटिव भी आ सकता था। इस प्रकार से हमारे पास चार तरीके के क्या आते हैं पैराबोलास के बारे में डिस्कशन करना है हमें। तो फर्स्ट पैराबोला तो यही था अपना बन के तैयार है कि ये वाला जो अपने प्रॉपर जो डिस्कशन किया है, जिसकी सारी इक्वेशन लिखी है हमने, और फोकस है वो सारा जो अल्टीमेटली हमने सब कुछ यहाँ पे डिफाइन किया है, डायट्रिक्स है, फोकस है, वर्टेक्स है, ये सब। अब क्या करेंगे, हमारे पास जो नेक्स्ट बचे कितने थे, तीन जो अपने पास हैं उनके बारे में भी डिस्कस कर ही लेते हैं। तो देखिएगा सभी को हम एक जगह लिखते हैं, फिर उनके बारे में इसी के बाद में हम यानी उनकी सिमेट्री के बारे में डिस्कशन कर लेंगे यहीं पे, और ये ओपन कैसे हो रहा है वो भी यहीं पे डिस्कशन कर लेंगे। तो देखिएगा कि अपने पास क्या आएगा, तो देखिएगा चार पैराबोलाज अपने पास हैं, तो चारों का डायग्राम एक ही जगह करेंगे डिस्कशन। तो ये अपने पास सेकंड पैराबोला है, और यहाँ पे देखिएगा ये अपने पास थर्ड आ गया और ये अपने पास देखिएगा कि फोर्थ, ये फोर्थ है। यहाँ तक किसी को दर्द नहीं हुआ होगा शायद तक की। तो देखिएगा अपने पास पैराबोला होगा वो ये होगा, यानी कि यहाँ से जो अभी हमने पढ़ा है, जिसके बारे में हमने डिस्कस किया है, इस पैराबोला का जो इक्वेशन है अपने पास वो क्या है कि वो है अपने पास y square equal to four a x. ये अपने पास फर्स्ट पैराबोला है। यहाँ तक की बात क्लियर है आपको? तो देखिएगा कि इसका जो अपने पास वर्टेक्स था वो तो क्या है, जीरो कॉमा जीरो है। यहाँ तक बात क्लियर है। अब यहाँ पे इसका देखिएगा कि फोकस भी देख लें कि फोकस क्या था, एफ है अपने पास ए कॉमा जीरो। यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ से देखिएगा कि इनका जो डाइट्रिक्स था इसका ये, अब यहाँ से ये जो डिस्टेंस है जितनी यहाँ पे ए है वो यहाँ पे रहने वाली है। तो ये डिस्टेंस अपने पास देखिएगा कि ए है, बट इस डायट्रिक्स का जो इक्वेशन आएगा वो x इक्वल टू माइनस का ए आएगा, क्योंकि हम इधर डिस्कशन कर रहे हैं तो इधर x कोऑर्डिनेट अपना क्या होता है, नेगेटिव होता है। बात क्लियर है यहाँ पे। तो आगे देखिएगा कि वर्टेक्स आ गया, फोकस आ गया और डायट्रिक्स आ गया। अब तो अब इसको तो हमारे पास ये डायट्रिक्स का इक्वेशन है और ये फोकस, तो यहाँ पे तीनों पॉइंट अपनों ने डिस्कस कर लिए। और ये एक्स एक्सिस है और ये क्या है अपने पास, वाई एक्सिस है। आप बोलोगे कि सर हमने इसको इधर ही क्यों ओपन किया? पहली बात तो ये कि जब भी जब भी अपनी इक्वेशन वाई वाई स्क्वायर की यानी वाई वाई स्क्वायर की फॉर्म में आएगी तो उस टाइम पे अपने पास सिमेट्री होगी किसकी तरफ, एक्सिस की तरफ। ये बात ध्यान में रखना। और सेकंड टाइम अब ये अपने पास कौन सी है, ये अपनी राइट साइड है, तो y equal to four a x किस में खुलेगा, राइट साइड में खुलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x का कोफिशिएंट आपको देखना है। यदि x का कोफिशिएंट आपको पॉजिटिव मिलता है तो वो राइट साइड में खुलेगा, और यदि देखिएगा कि नेगेटिव वाले केस में जब भी हम जाएंगे तो वहाँ पे किस में जाएगा, वो अपने लेफ्ट साइड में ओपन होगा, तो डायट्रिक सब कुछ क्या हो जाएगी, इधर आ जाएगी। अब देखिएगा कि अपना नेक्स्ट जो नेक्स्ट जो केस है वो देखते हैं कि नेक्स्ट केस में देखिएगा कि पैराबोला की जो इक्वेशन है वो अपने पास y इक्वल टू माइनस का फोर ए एक्स। अब मैंने बोला कि y स्क्वायर है, अब y स्क्वायर है तो इसकी सिमेट्री कहाँ पे होगी, एक्स इसके ऊपर होगी। जैसे ये जितना पार्ट इधर है जितना ही नीचे भी उतना ही पार्ट है, ये बात ध्यान में रखनी है आपको, ठीक है। तो देखिएगा अब यहाँ पे पैराबोला इधर क्यों खुलेगा, लेफ्ट साइड में क्यों खुलेगा, क्योंकि एक्स का जो कोफिशिएंट है वो कितना है, नेगेटिव है, इसलिए। अब यहाँ पे इस तरफ खुला तो यहाँ पे जो फोकस आएगा, यहाँ पे एक्स के कोऑर्डिनेट्स कैसे आएंगे, नेगेटिव आएंगे, बट यहाँ से ये जो डिस्टेंस है वो अपनी ए डिस्टेंस है, तो यहाँ पे क्या आएगा, अपना फोकस जो आएगा वो माइनस का ए कोमा जीरो आएगा। यहाँ तक क्लियर है आपको बातें। अब देखिएगा कि इनका जो डायट्रिक्स जो अपने पास इक्वेशन है डायट्रिक्स का, जो अपने पास डाइट्रिक्स है वो क्या आएगी यहाँ पे, ये। अब इनके बीच की जो डिस्टेंस है ये, ये कितनी है, ए ही रहने वाली है भाई, ये ए है। अब यहाँ पे देखिएगा कि एक्स का कोऑर्डिनेट हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, इसलिए यहाँ पे जो डाई एक्स की जो ये आएगी एक्स इक्वल टू ए, यानी कि ये वर्टिकल लाइन की इक्वेशन। तो वर्टिकल लाइन की इक्वेशन अपने को पता है एक्स इक्वल टू ए होगी। तो यहाँ पे ये अपने पास देखिएगा कि वर्टेक्स है जीरो कॉमा जीरो, यहाँ तक क्लियर है आपको। तो यहाँ से देखिएगा कि हमें फोकस मिल गया, वर्टेक्स मिल गया, डायट्रिक्स मिल गया, सब मिल गया। और ये अपने पास जो है वो तो है ही है, ये तो हमेशा ऑलवेज जिंदाबाद है। ये एक्स एक्सिस हुआ, ये अपना वाई एक्सिस, और ये कितना है एक्स डैश एक्सिस ये। तो यहाँ तक क्लियर है आपको। देखो डायट्रिक्स फोकस सारे हमने हमने क्या किया, डिस्कशन किया है यहाँ पे, तो ये सब कुछ क्लियर है आपको। अब देखिएगा कि अब आ गए हम किसमें, जब हमारे पास क्या होगा एक्स स्क्वायर की फॉर्म आएगी तब हम क्या करेंगे। तो देखिएगा कि हमारे पास देखिएगा कि एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, फोर ए वाई आएगा। तब हम क्या करेंगे भाई, क्या अपने पास क्या है, फिर दवाई क्या है अपने पास, इसकी भी दवाई रखेंगे ना। जैसे ये सिमेट्री किस में आई, एक्सिस में आएगी। अब आप दिमाग लगा लो भाई कि यहाँ पे यहाँ पे इस साइड में देखो कि वाई है तो वाई की तरफ भी तो खुलेगा ना वो, और पॉजिटिव है तो positive Y, Y axis positive कहाँ पे है, यहाँ पे है ना, तो यहाँ पे ओपन होगा। तो यहाँ पे ओपन होगा तो ये अपर साइड में ओपन हुआ, ये अपर साइड में ओपन हो गया। और ये कितना है, वर्टेक्स है, और वर्टेक्स क्या है, जीरो कॉमा जीरो है। यहाँ तक क्लियर है। अब वर्टेक्स तो आ गया, अब अपना इसका फोकस का देखिएगा, फोकस ये आएगा यहाँ से ए डिस्टेंस पे, तो फोकस अपने पास जीरो कॉमा ए, ये आया जीरो कॉमा ए। यहाँ तक बात क्लियर है आपको फोकस। अब डायट्रिक्स भी देख ही लीजिए आप, ये अपने पास डायट्रिक्स। अब ये वाली डिस्टेंस कितनी है, जितनी ये ऊपर है ना, ये यहाँ तक की, ये भी ए है, ये ए है। तो इसका इक्वेशन कितना आएगा भाई, ये नेगेटिव वाई में है तो यहाँ पे क्या आएगा अपने पास, y इक्वल टू कितना है, ये माइनस का ए। अब यहाँ से ये कितने होंगे अपने, वाई एक्सिस है, ये क्या है, एक्स एक्सिस है, ये एक्सिस हुआ, और ये क्या है, ये अपने पास वाई डैश है और ये अपने पास एक्स डैश।
ये तो यहाँ तक हमने वर्टेक्स, फोकस और डायट्रिक्स का इक्वेशन हमने इन सब के लिए लिख दिया है, यानी कि फॉर्म है अपने पास, पॉसिबिलिटीज़ हैं, ये सब कुछ प्रूफ होगा क्योंकि हम चार क्वाड्रेंट में कर रहे हैं ना, तो चारों क्वाड्रेंट के लिए अपने पास पैराबोलास मिलेंगे, ये पक्की बात है। इसलिए तो यहाँ पे देखिएगा कि अब देखिए लास्ट एंड फाइनल जो है वो फॉर्म अपने पास कौन सी है यहाँ पे, कि देखिएगा कि x square equal to minus का फोर ए वाई। अब देखिएगा कि y का कोफिशिएंट नेगेटिव है तो नीचे की तरफ खुलेगा और सिमेट्री किस में होगी, y axis में। तो y axis तो ये है और नेगेटिव आते ही नीचे, तो इसका मतलब ये तो अपवर्ड आया और ये किस में आया, डाउनवर्ड। इसको बोलेंगे अपवर्ड पैराबोला, इसको बोलेंगे डाउनवर्ड। और ये राइट में ओपन हो रहा है, ये लेफ्ट में ओपन हो रहा है ये। तो यहाँ पे देखिएगा कि आगे देखते हैं तो यहाँ पे देखिएगा क्या है, ये अपने पास पैराबोला है जो कि डाउनवर्ड में आएगा, क्लियर है। और यहाँ पे देखिएगा कि ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है वो एक वर्टेक्स है और इसका जो फोकस है वो यहाँ पे कितनी है कि यहाँ पे एफ जो पॉइंट है वो ज़ीरो कॉमा ए है। और यहाँ से देखिएगा कि इसका जो डायट्रिक्स होगा वो क्या होगा, यहाँ से यानी कि इसके अपर साइड में ए डिस्टेंस कितना होगा वो देखेंगे। तो यहाँ से डायट्रिक्स की लाइन की इक्वेशन देखिएगा ये, अब यहाँ से ये जो डिस्टेंस है वो अपने को पता है कि कितनी है, जितनी ये यहाँ पे है उतनी ये यहाँ पे है, तो ये है। अब इस लाइन की इक्वेशन क्या होगी, देखो y पॉजिटिव है यहाँ पे तो y इक्वल टू ए इसकी क्या होने वाली है, इक्वेशन होने वाली है। तो ये यहाँ पे फोकस आ गया, ये इसका वर्टेक्स आ गया, तो ये कितना है, y एक्सिस है और ये कितना है, x एक्सिस, और ये y डैश और ये कितना है इसका x डैश। तो यहाँ पे हमने क्या सीखा है कि हमने इनके सबके क्या कर लिए, डायट्रिक्स सोल्व कर लिया और यहाँ पे फोकस और इनका वर्टेक्स, यानी कि चारों के बारे में डिस्कशन कर लिया है, चारों कैसे ओपन हो रहे हैं ये भी हमने डिस्कशन कर लिया है। तो देखिएगा अब आगे चलते हैं, जो लिख थोड़ा सा थ्योरी का पार्ट है वो लिखते हैं। पहली बात तो ये अपने पास जो इक्वेशन है यदि y की फॉर्म में आती है, if parabola equation in the y square terms, तो यहाँ पे सिमेट्री किस में आएगी, सिमेट्री किस में है, तो सिमेट्री विल बी इन किसमें, वाई स्क्वायर है तो किसमें होगी, एक्स एक्सिस में होगी। तो इसकी जो सिमेट्री होगी वो किसमें होगी, एक्सिस पे होगी, इन एक्स एक्सिस। एंड यहाँ पे देखिएगा कि यदि अब यहाँ पे जो पॉसिबल अपने पास पैराबोलाज क्या आएंगे, पॉसिबल पैराबोलास इस केस के लिए वो क्या है अपने पास y square equal to four a x and यहाँ पे देखिएगा कि वाई स्क्वायर टू माइनस का फोर ए एक्स आएगा। तो यहाँ पे दोनों है जो कि किसमें सिमेट्री है अपनी अक्स अक्स अक्सिस की तरफ क्या है, सिमेट्री है। तो यहाँ पे अब देखिएगा कि यदि ये देखिएगा कि ओपन किसके ऊपर होंगे, या तो राइट में होंगे, देखिएगा इधर ये दो पैराबोलास थे, या तो ये राइट में होंगे या ये फिर लेफ्ट में होंगे। तो ये डिस्कशन कैसे करेंगे, ये डिसीजन अपने को लेना पड़ेगा, डिसीजन तो लेना पड़ेगा ना भाई। तो देखेंगे कैसे लेंगे। यदि देखिएगा कि इफ यहाँ पे एक्स कोफिशिएंट क्या है, एक्स कोफिशिएंट यदि पॉजिटिव है तो यहाँ पे क्या होगा कि पैराबोला किसमें खुलेगा, then parabola open in right side, ये राइट साइड में खुला है। अब सेकंड इसी में इफ यदि एक्स का कोफिशिएंट है वो अपने पास क्या है, यदि नेगेटिव आया तो वो किसमें खुलेगा, तो वो अपने पास ओपन होगा किसमें, इन लेफ्ट साइड में, यानी कि लेफ्ट साइड में ओपन होगा। इसी प्रकार से हम क्या देखेंगे, दो दो पैराबोलाज अपने पास बचे हुए हैं उनकी सिमेट्री भी देखते हैं। यदि इक्वेशन यदि हमारी का क्या होगी, if if parabola parabola equation in x square terms, तो एक्स स्क्वायर की टर्म्स में होगा तो सिमेट्री किस में होगी, सिमेट्री इन किसमें होगी, वो अपने पास होगी वाई एक्सिस में। अब अपने पास देखो पॉसिबल पैराबोलास कौन से होंगे, यहाँ पे, यहाँ पे अपने पास होगा x square equal to four a y और एंड क्या होगा एक्स स्क्वायर माइनस का फोर ए वाई। ये अपने पास क्या होंगे, दो पॉसिबल पैराबोलाज होंगे। अब ये भी क्या होंगे, अपवर्ड आएंगे या डाउनवर्ड आएंगे, ये डिपेंड करेगा कि वाई का कोफिशिएंट कैसा है। यदि इफ देखिएगा, if y coefficient, y coefficient क्या है, यहाँ पे वाई कोफिशिएंट यदि पॉजिटिव आता है तो देखिएगा ये अप, अपवर्ड बनेगा positive, then open in upward side, ये क्या होगा, अपवर्ड साइड में ओपन होगा। सेकेंडली वही बात, यहाँ पे कोफिशिएंट यदि नेगेटिव हो जाएगा तो ये डाउनवर्ड साइड में आएगा। तो ये भी देख लीजिएगा कि आप अपवर्ड तो इसको बोलोगे और डाउनवर्ड इसको बोलोगे। तो यहाँ पे लिख सकते हो आप, लिखना चाहो तो ये आएगा अपवर्ड और ये क्या आएगा, डाउनवर्ड, ये डाउनवर्ड आ गया। और ये इसको किस में, राइट साइड में ओपन हो रहा है और ये किस में हो रहा है, लेफ्ट में, ये लेफ्ट आया इस प्रकार से। तो यहाँ पे देखिएगा कि अब देखिएगा कि यदि y का कोफिशिएंट क्या आता है, y कोफिशिएंट किस में आता है, यदि नेगेटिव आता है तो क्या करेंगे हम, तो देन ये किस में ओपन होगा, then open in downward, downward side में।